साधितुल्ला हुसैनी साब हमारे साथ मौझूद है जो की जमात इसलामी के अमीर है सर जो कोट का फैसला आया है बाबरी मस्जिद को लेकर उस पर आपके पहली टिपड़ी क्या होगी जी कोट के फैसले पे हमारी पहली टिपड़ी यह है कि उसमें बाज आप्जरवेशन्स बहुत अच्छे हैं खास तोर पे उन्होंने जिस तरह 1991 के रिलिजियस प्लेसेस प्लेसेस अफ वर्शिप एक्ड को स्ट्रेंग्थन किया है उसको हम वेलकम करते हैं और और भी बहुत सारे अब्जरवेशन्स हैं जिसको हम वेलकम करते हैं लेकिन जो कंक्लूट किया है उन्होंने अल्टीमेटली और जिसके जरीए मस्जिद की जगा को दूसरी पार्टी के हवाले किया है उससे हम सैटिसफाई नहीं है पूरी तरह मुतमाइन नहीं है उससे एग्री बे नहीं करते है सुप्रिम कोट के फैसले से डिस एग्रिमेंट का या उस पर डिस सैटिसफेक्शन के इजार का हर शेहरी को हग है हम उस उसको जो है पाँच एकर जमीन दूसरी जंगा दे दी जाए वो मस्जिद बनाए तो इस पर का कहें गाए तो इस पर भी ये बातें पहले दिन से कही जाती रही है कोट में भी ये बातें कही गई है कि मस्जिद के बारे में हमारी हमारा अकीदा ये है कि इसकी जगा अल्लह त सेल करें यह हमको नहीं है तो इसलिए एक्सचेंज करने की कोई बात मैंने समझता कि काबिल खुबूल होगी तो अभी हमारी बोर्ट की जो अल इंडिया मुस्लिम पसला बोर्ट है उसके एक्जिक्टिव कमिटी के मिटिंग होगी उसमें तफसिल से जायजा लेंगे उसके ब बाद हम कुछ सुचेंगे डिसाइड करेंगे के रिवीव पेटिशन फाइल करना है नहीं करना है यानि मुस्लिम पक्ष के सभी मुस्लिम पक्ष का यही दावा है कि वो विवादी जो जमीन है उस पर दावे की लडाई लड़ाई लड़ाई थी पांच एकर जमीन जो रही थी मस्जीद की जंगा शिफ्ट नहीं की जा सकती है जहा नमाज होती है वही मस्जीद होती है वही अल्ला का घर होता है उससे शिफ्ट नहीं किया जा सकता ऐसा मुस्लिम पक्ष का मानना है लीगल टीम वर्थ कर रही है अगर मुम्किन हुआ तो रिव्यू फाइल की क्याहिए सुप्रीम कोट में कैमरामेंट विजेन के साथ स्वराज एक्सप्रेस दिल दिल दूए